नवश्कार दोस्तों, Our Brain, Our Life में आपका स्वागत है आज हम यूथ पावर की बात करें देश के परदानमंत्री से लेके सब लोग यूथ पावर की बात करें यूथ एक वो है जो देश का भविश्य ने अधारित करता है और आज हम समझें हमारे यूथ प्रशान क्यों है साइकलोजी के लिए हम समझने कोशिश करें खाली विरोजगारी बगार नहीं है यूथ के प्रशानी है यूथ के प्रशानी ये है सिस्टम में सुधार ना होना और हम सस्टम में सुधार करने के लिए कर क्या रहे हैं उसको ये ना दिखना जब उसे ये दिखता है तो आप देखना यूथ देश के भविश्य को कहीं का कहीं ले जाता है और यूथ की जो पावर है वो बहुत स्टॉंग है इसके बहुत सारे एक्जामपन मिलेंगे एक सबसे बड़ा एक्जामपन में को याद आ रहा है वो है लौड परश्वराम एक आदमी की वज़े से लौड परश्वराम जी ने पूरी पिर्थ्वी पे कितना बड़ा नरसा हार कर दिया उनकी यूथ पावर ही थी होई साइक्लोजिकली अगर हम इसको समझें कि अगर उनको बाद में भी किसी के समझाने से ही रुकें थोड़ा पढ़िये होई हमारे पुराण को हमारे इतिहास को तो इसका मतलब कॉंसलिंग अगर पहले दी जाती तो बहुत अच्छे रजल रहती है और यूथ पावर को लेके सब लोग बात कर रहे हैं अब हम एक और एक्जांपल लेते हैं ये समझने के लिए कि इस पे हम कितना काम कर रहे हैं या कितनी गर्तियां कर रहे हैं अब हम अबर रमार्ण का अग्जांपल ले हैं और उसको साइकलोजिकरी कनेक्ट करना चाहें आज आप से कोई सवाल पूछता है कि लौर्ड रां को बनवास क्यों होगा क्या कारण है तो आप क्या बोलेगे कि अधरा नहीं कर दिया कि कई नहीं कर दिया वर्दान मिले थे बहुत सारे कारण है जो हमरे दिमाग में आएंगे लेकिन क्या वह सही है दस्रुजी को वर्दान ही नहीं देना चाहिए था पर इसको हम साइकलोजिकली यूथ पावर के साथ आटेस्ट करके देखें तो आपको कुछ अलग समझेना आएगा अब मैं जो समझा रहा हूं उसे इंगल से देखिए कि अगर दस्रुजी ने चारों राजकमार को बिठाया होता और उन्हीं से पोच्छा होता पूबिल बिदा केंग तो जिस भरत के लिए सब राजबाट मांग रहे थे वही सबसे पहले बोल देता कि लौड राम बिल बिदा केंग वो यूथ है उसको समझ है किस तरह देख चलेगा आप उस पर भरोसा दो कीजिए लेकिन अगर आप भरोसा ही नहीं करेंगे उसके विचारों को समझने की कोशिश ही नहीं करेंगे तो क्या होगा फरस्टेशन एंगर यह बढ़ता चाहेगा और जैसे ही फरस्टेशन एंगर बढ़ेगा उसमें तो क्या होगा ग्रोस रुख जाएगी अलग बीमारियां में सला जाएगा डिप्रेशन के एंगल में सला जाएगा तो हमें यूद के लिए क्या सोचना चाहिए ये सवाल आता है कोई बात कि मेरी तरस सुझाव ये है उनके पास पावर है अनर्जी है उनके पास नई सोच है नई दिशा है उनके पास एक ही चीज़ की कम्य है वो है एक्सपिरियंस तो हमें उनके साथ अपना एक्सपिरियंस साजा करना चाहिए ताकि वो अपनी अनर्जी को सही दिशा पे लगा वाएं और उनके रिजल्ट जो आप सोच रहे हैं उससे भी बेटर होंगे ये मेरा पे विश्वास करके आप सिर्फ एक बार ये काम कीजिए उनको सिर्फ अपना एक्सपिरियंस साजा कीजिए उनको फ्री छोड़ दीजिए काम करने के लिए तो देखना तेश समाज सब लोग तरकी करेंगे आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए आप हमें लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें और कोई भी सवालों आप हमसे ज़रूर पूशें हम पूरी कोशिश करेंगे आपको सेटिस्फ़ाई अंस देने के बहुत बहुत धन्यवाद